तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आपके अपने प्यारे से YouTube channel Madhuban sir chemistry Wallah में स्वागत है। तो मेरे प्यारे छात्रों, आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज class 11 का नीट और IIT-JEE का फर्स्ट लेक्चर लेकर आ रहे हैं आपके madhuban sir, आपके प्यारे से YouTube channel madhuban sir chemistry Wallah में, ठीक है। तो आज से आप लोग का स्केड्यूल जारी हो गया था कि आज से केमिस्ट्री की फर्स्ट क्लास आपकी आएगी, तो उसी टाइम के अनुसार आपकी केमिस्ट्री की फर्स्ट, फर्स्ट क्लास लेकर आ रहे हैं आपके madhuban sir. तो मेरे प्यारे छात्रों, सबसे पहले चीज़ क्या है कि केमिस्ट्री में हम chapter 1 से स्टार्ट करेंगे और chapter 1 से स्टार्ट करते हुए आगे चलेंगे। जैसे आप लोग का अगर स्कूल का एग्जाम है, चल आप लोग का जब भी, अ, जो भी एग्जाम होगा तो उससे कोई अफेक्टेड नहीं होगा, सीरियल वाइज हम चलेंगे, ठीक है। तो आज हम फर्स्ट चैप्टर लेकर आ रहे हैं और फर्स्ट चैप्टर में आपका ये फर्स्ट लेक्चर होगा, ठीक है। तो अब देखिए मेरे प्यारे छात्रों, इसमें क्या है कि हम थ्योरी पढ़ेंगे, क्वेश्चन भी साथ साथ करेंगे। प्रैक्टिस संडे को मैंने बताया कि स्पेशल प्रैक्टिस सेशन होगा। उसके बाद क्या है कि आप लोग को असाइनमेंट भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि आप असाइनमेंट करके उसका जो भी अगर डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कभी वीडियो देखें पूछ सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल में भी पूछ लीजिएगा। हाँ, लेकिन चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। क्यों? क्योंकि कोई भी नेक्स्ट लेक्चर आपका आएगा तो उसके पहले आपको पता चलता रहेगा। हाँ, आपको स्केड्यूल पता है, बट फिर भी कभी भूल जाते हैं कि क्लास कितने बजे है, तो आपको अगर आप बेल आइकन दबाए रहेंगे तो आपको पता चलेगा आपकी क्लास कितने बजे है। तो मेरे प्यारे छात्रों, आप चलते हैं फर्स्ट लेक्चर में। ज़्यादा आप लोगों का टाइम लिए बिना सबसे पहले तो मैं अपने आप अपने बारे में बता दूं कि तो myself Madhuban Kando, I have completed BTech from NIT Allahabad, BTech from NIT Allahabad और एक्सपीरियंस 7 ईयर, मींस कि 7 ईयर से IIT-JEE NEET और स्कूल के बच्चों के लिए केमिस्ट्री पढ़ाना, ये मेरा एक्सपीरियंस है। और हम अपने चैनल, अपना चैनल क्या है madhuban sir chemistry Wallah, और टॉपिक हमारा क्या है some basic concepts of chemistry, class 11th IIT-JEE और नीट के लिए, ठीक है। तो ये मेरे बारे में हुआ। तो स्टूडेंट अब चलते हैं अपनी क्लास शुरू करते हैं बिना आपका टाइम लिए हुए। चलिए, सबसे पहले कि आप जब 11th का कोई भी 11th का आपका फर्स्ट चैप्टर, जो ये चीज़ पढ़ेंगे आप 9th में भी है 10th में भी है, तो थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। अगर रिवाइज नहीं करें फिर भी यहाँ आपको एक बार रिवाइज करा देते हैं कि कम से कम, आ, कम टाइम में वो चीज़ जो प्रीवियसली आपने पढ़ा है, कभी हो सकता है भूल चुका होता है, तो उसको हम एक बार रिवाइज कर देते हैं। तो सबसे पहले चीज़ मैटर क्या होता है, तो आप 9th में ही फर्स्ट चैप्टर ही मैटर पढ़ के आते हैं कि मैटर हमारा क्या होता है। तो मेरे प्यारे छात्रों, मैटर होता क्या है? मैटर क्या है, कोई भी चीज़ जो स्पेस ऑक्यूपाई कर सकती, स्पेस ऑक्यूपाई करती है और जिसका कोई ना कोई मास हो, जिसे हम सेंस कर सकें, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं मैटर। तो हमारा जो भी केमिस्ट्री, आपको पता है केमिस्ट्री में आगे चल के केमिकल ही पढ़ना है, और केमिकल जो भी होगा किसी न किसी मैटर का ही एक फॉर्म होगा, किसी मैटर से ही मिलकर बना होगा, ठीक है। तो इसीलिए हम मैटर सबसे बेसिक हमारा कहते हैं कि जैसे अगर हमारा एक घर बना तो इस घर में क्या होगा, सबसे बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक क्या हमारा ईंट होता है। तो इसी तरह मैटर हमारा पूरी केमिस्ट्री पढ़ने का सबसे बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है कि जिससे हमको पता चलेगा एक्चुअल में है क्या, तो हम क्यों ना वहीं से स्टार्ट करें।
कि हमारा एक बेसिक चीज है क्या। तो हमारा मैटर क्या है, हमने बताया कि कोई भी चीज ऐसा हो कि जो हमारे स्पेस में एक अपना स्पेस ऑक्यूपाई, जैसे इसको देखिए आप लोग, ये हमारा मार्कर है, तो इसमें हमारा क्या है कि सर यहाँ पे अपनी वीडियो आ नहीं रही है, सर देखते रहते हैं ना, अपना दिखता रहता है तो। तो चलिए ठीक है। आ, तो हमने क्या पता मैटर, मैटर हमारा क्या है कि कोई भी ऐसा चीज जो कि हमारे स्पेस में अपना स्पेस ऑक्यूपाई करे, जिसका कोई ना कोई मास हो, उसे हम क्या कहते हैं, मैटर कहते हैं। अब देखो मैटर से हमारा ये मार्कर हुआ, ये भी हमारा मैटर है, मोबाइल है ये भी हमारा, लैपटॉप है ये भी हमारा क्या है, एक मैटर है। तो मैटर क्या है कि एक हमारा स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, उसका मास है जिसे हम सेंस कर सकते हैं। जैसे मैंने इसको टच किया और पता चलेगा हमारे हाथ में कुछ है, इसका कोई ना कोई स्पेस था और मैंने पता भी चल गया मेरा कोई कुछ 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 ना कुछ मेरे हाथ में है, तो हमारा क्या हो गया, मैटर हो गया। और आपको पता मैटर कितने फॉर्म में पाए जाते हैं, मैटर के क्या क्या टाइप्स होते हैं। अब देखिए, तो देखिए anything that occupies possesses mass and can be felt by one or more of our sense is matter, ठीक है। तो अब एग्जांपल देखिए, हमारा मैटर क्या है, एयर हो गया, वाटर हो गया, लिविंग थिंग्स हो गया, मेटल हो गया, बुक्स हो गया, टेबल हो गया, चाक हो गया, सब चीज जो भी चीज है जो हमारे सामने देखी जा रही है, जो हम देख सकते हैं अपने सेंस से, जिसके हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं, जिसका कोई ना कोई स्पेस है, जो जिसका कोई ना कोई मास है, जो स्पेस ऑक्यूपाई किया है, वो मेरा क्या है, वो मैटर है। अब देखिए, अब फिजिकल प्रॉपर्टी, अब फिजिकल प्रॉपर्टी के बिहाफ पे हम मैटर को कितने टाइप से डिवाइड कर सकते हैं। जैसे हम आपसे कहा कि बताइए क्या है, ये सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है, तो आपको पता है कि हमारा क्या है, सॉलिड है, ठीक है। अगर वाटर होता तो क्या है, लिक्विड है। हमने कहा कि यहाँ पे मान सपोज that कि यहाँ पे अगर आप परफ्यूम मार देते हैं तो परफ्यूम आता है तो हमको क्या एक स्मेल आती है, ठीक है। तो हम स्मेल से भी क्या है, हम पता कर ले कि हमारा एक यहाँ पे कोई ना कोई गैस है। तो हमारा गैस फॉर्म में भी क्या हो सकते हैं, सॉलिड में भी हो सकते हैं, लिक्विड हो सकते हैं, जो कि स्पेस ऑक्यूपाई कर सकते हैं और जिसका कोई ना कोई क्या होगा, मास होगा, ठीक है। तो on the basis of on the basis of physical property हमने क्या मैटर को सॉलिड, लिक्विड और गैस तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। सॉलिड हमारा क्या है, यही मान लीजिए, लिक्विड क्या होगा, वाटर हो गया, गैस क्या होगा, सी ओ टू, एन ओ टू, ये सब गैसेस हमारा वो क्या होगा, जैसे हमने इसको कहा सॉलिड में, तो हमारा सॉलिड में क्या होगा, जैसे मान लीजिए कि हमने अभी लिया पेन ले लिया, तो हमारा पेन क्या है, एक सॉलिड है, ठीक है। ये हमने ले लिया लिक्विड, लिक्विड हमारा क्या है, जैसे मान लीजिए हमने कहा कि मिल्क ले लीजिए, मिल्क हमने क्या हुआ, ये हमारा स्पेस ऑक्यूपाई करता है और स्पेस ऑक्यूपाई करने के साथ साथ क्या है, इसका मास भी है, ठीक है, इसे हम सेंस भी कर सकते हैं। और हमारा गैस मान लीजिए कि यहाँ रूम में सी ओ टू, मान लीजिए कुछ सी ओ टू छोड़ दिया जाए, रख दिया जाए, हमारा मान लीजिए कि एन ओ टू हो गया, एन टू ओ हो गया, ये सब हमारे क्या है, गैसेस हैं जिसको हम एक फील्ड कर सकते हैं, इसको हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं, इसका हम अनुभव कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा क्या है कि कोई भी मैटर होगा तीन पार्ट में होगा, सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है।
चलिए आगे देखिए, उसके केमिकल प्रॉपर्टीज के बिहाफ पे हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज, वो हमारे केमिस्ट्री केमिकल रिएक्शन में कैसे इन्वॉल्व हो रहे हैं, केमिकल रिएक्शन में कैसे इन्वॉल्व हो रहे हैं, उसकी खुद की केमिकल अपनी प्रॉपर्टी क्या है, रिएक्शन करने की कैपेबिलिटी क्या है, रिएक्शन कैसे करेगा, उस खुद की और भी चीजें उस, उस बिहाफ पे, उसको केमिकल प्रॉपर्टी के बिहाफ पे हम किसी भी मैटर को किस किस पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। आपने भी पहले से पढ़ के आए होंगे। तो एक हमारा क्या होता है कि मैटर को दो पार्ट में, एक मिक्सर हो गया और हमारा प्योर सबस्टेंस हो गया। प्योर सबस्टेंस का मतलब होता है कि खुद मैटर, मिक्सर मतलब क्या हो गया, suppose that C O carbon oxygen मिलके बना लिए, suppose that C O two N O two मिलके, मतलब कि ऐसा है कि मिक्सर हमारा टू और मोर देन टू कंपोनेंट का होगा, मिक्सर होगा, ठीक है। और दूसरा हमारा क्या, प्योर सब, या तो प्योर हो खुद अपना इंडिपेंडेंट खुद प्योर हो या किसी चीज से मिला हो, ये दो ही तो पॉसिबिलिटी हो सकती है। मान लीजिए हमारा प्लास्टिक है, इसे मान लीजिए रबड़ हमने बैंड कर दिया है, तो प्लास्टिक और रबड़ दोनों मिक्स बन के हमारा क्या है, एक मार्कर बना हुआ है। कभी कभी ऐसा केवल प्लास्टिक का हो, उसमें कोई और कुछ ना हो, तो हमने क्या करा, एक प्योर सबस्टेंस भी हो सकता है या हमारा मिक्सचर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं जो आप नाइन्थ में पढ़ के आए हैं, तो इसको एक बार रिकॉल कर लीजिएगा, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। और हम अपने चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, अपने मेन टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं कि हमारे इस चैप्टर में मुझे मुझे पढ़ना क्या है, ठीक है। याद रखिएगा ये जो टॉपिक है, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके स्कूल में भी five to six seven marks के क्वेश्चन आते हैं, आपके नीट में, IIT-JEE में, जेईई मेंस में, मतलब मिनिमम टू क्वेश्चन तो आते आते हैं। और याद रखिएगा इस चैप्टर में जैसे मोल कंसेप्ट हो गया, मोलारिटी हो गया, ये सब चीजें जो भी है ना, वो बार बार जितने भी आपके चैप्टर्स आएंगे, मोस्टली 75% चैप्टर्स में, फिजिकल के 75% चैप्टर में आपका इसका एप्लीकेशन है। अगर किसी को फर्स्ट चैप्टर नहीं समझ में आया तो आगे बहुत दिक्कत होती है। और याद रखना मेरे प्यारे छात्रों, फर्स्ट चैप्टर में 95% बच्चों को दिक्कत होती है। मैक्सिमम बच्चे तो कई बार पढ़ने के बाद समझ नहीं पाते कि मोल है क्या, मोल कंसेप्ट है क्या। तो इसलिए उसको अच्छे से पढ़ने के लिए हम बेसिक से पढ़ेंगे और कब कहां तक जाएंगे, एकदम एडवांस लेवल तक जाएंगे। तो याद रखिएगा एकदम बेसिक से चढ़ना है। जो भी ऐसा है कि कोविड के सिचुएशन में नहीं अच्छे से पढ़ाई नहीं किया है, उसके लिए भी एक क्लास यूजफुल है। अच्छे तरीके से आप उस पर फोकस कीजिए। हम बेसिक से चल रहे हैं और कहाँ तक चलेंगे, एडवांस तक चलेंगे। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। फर्स्ट क्लास है, फर्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, बेसिक पढ़ाएंगे। हाँ, बेसिक में भी कुछ ऐसे चीजें कराएंगे कि जो आपको, जो लोग मिस कर देते हैं अपने नीट और जेईई मेंस के एग्जामिनेशन में, क्या होता है कि ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन एकदम बेसिक आता है, बिटवीन द लाइंस होता है आपके स्कूल के, आपके बुक से, लेकिन उसे लोग इग्नोर करते जाते हैं, उस चीज को छोड़ देते हैं। तो उस चीज को हमको नहीं छोड़ना, उसको तो लेकर ही चलना है। तो चलिए अब हम law of chemical combination, law of chemical combination का मतलब क्या हुआ, याद रखिए ये हमने बोला कि केमिकल, केमिकल का मतलब क्या होता है, केमिस्ट्री में कोई भी चीज लिख दीजिए, CO2 हो गया, NO2 हो गया, ये हम, सब हमारे क्या है, सब केमिकल है, ठीक है। ये हमारे क्या है, केमिकल कॉम्बिनेशन, मतलब ये जो बने हैं, जब केमिकल का कॉम्बिनेशन होता है या केमिकल जब बनता है तो उसमें क्या-क्या लॉ फॉलो करते हैं, उसमें कौन-कौन से लॉ होते हैं कि जो उस लॉ के बिहाफ पे हमारा कोई भी रिएक्शन, कोई भी केमिकल कॉम्बिनेशन होता है, उस चीज को यहाँ पे डिस्कस करेंगे।
जैसे हमने मान लिया ए है और बी है, कोई दो हमारे ए और बी एलिमेंट हैं जो कि कंबाइन होकर क्या बना रहे हैं, ए बी बना रहे हैं, ठीक है। अब ए बी बना रहे हैं तो ए बी बना लिए, ठीक है, उसकी कुछ मैकेनिज्म होगी बनाने की, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस A plus B equal to A B पे कौन कौन सा रूल ऐसा है कि जो फॉलो हो रहा है, किस किस रूल को फॉलो करते हुए, अगर मान लीजिए सपोज that कि ए आपको पता है, ए पता है, तो इसकी इसकी प्रॉपर्टी कैसे पता करेंगे, वो सब चीज हम डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सा रूल इसको फॉलो कर रहे हैं, इस केमिकल कॉम्बिनेशन में कौन कौन सा रूल यूज हो रहा है, कौन कौन सा रूल इस पे अप्लीकेबल है, वो चीज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखिए law of conservation of mass. आपने पढ़ा है law of conservation of energy पढ़ा है, law of conservation of mass physics में भी पढ़ते हैं। तो law of conservation of mass होता क्या है, याद रखिए। तो law of conservation of mass क्या है कि mass neither be created nor be destroyed. Mass को ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है ना तो क्रिएट किया जा सकता है। इसको वन फॉर्म से दूसरे फॉर्म में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, ये किसके तरह, एनर्जी की तरह, ठीक है। तब देखिए कि यहाँ पे इसका क्या सेंस है। हमारे किसी भी रिएक्शन में जब कोई भी केमिकल कॉम्बिनेशन होता है तो उस केमिकल कॉम्बिनेशन में law of conservation of mass का मतलब क्या है और उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसका क्या एप्लीकेशन है, उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो देखिए It states that in chemical reaction, mass neither be created nor be destroyed. It means total mass of reactant. हाँ, हमने क्या बताया कि mass neither be created nor be destroyed. इसका मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए सपोज that मेरे पास अभी को क्या था, ए था, और हमने क्या है बी को इसमें कंबाइन किया था और क्या बना था, ए हमारा बना था, ए बी बना था, ठीक है। हमारे पास रिएक्टेंट क्या है, ए है, बी है, हमारा प्रोडक्ट क्या है, ए बी है, ठीक है। मान लीजिए, मान लीजिए इसका हम मास एम ए लिए, इसका मास हमने क्या लिया, एम बी लिया, ठीक है। यहाँ पे इनिशियली कुछ नहीं है, बाद में जब ये खत्म हुए तो यहाँ पे मान लीजिए इसका मास हमारा एम ए बी बना, ठीक है। याद रखिएगा इनिशियली हमें कहें टी इक्वल टू जीरो पे, हमने टाइम इक्वल टू जीरो पे और हमारे किसी टाइम टी पे, ठीक है, टी इक्वल टू जीरो पे मेरे पास क्या था, केवल हमारे पास ए था और बी था, और एम ए एम बी हमारे क्या है, याद रखिए एम ए और हमारे एम बी क्या है, ये हमारे मासेस हैं, ये हमारे क्या हैं, मासेस हैं, और यहाँ पे एम ए बी भी क्या है, मासेस है। याद रखिएगा इस चीज को, ये हमारे मासेस दिए। तो इनिशियली क्या था मेरे पास, ए था बी था, ए बी तो बना नहीं भाई। सबसे पहले हमारे पास टेस्ट ट्यूब लिया, हमको बनाना है ए बी, हमने ए डाल दिया उसमें, अब बी डाला, तो इनिशियली हमारे पास ए भी है बी भी है, लेकिन जब हमने डाला उसमें टी इक्वल टू जीरो था, ठीक है। हमारे पास मास क्या था, एम ए था, और इसका मास क्या था, एम बी था। अब हमने दोनों को जब डिसॉल्व कर दिया टेस्ट ट्यूब में, तो क्या हुआ मेरे पास, क्या हुआ कि हमारे पास एक ए बी एक ऐसा केमिकल बनकर तैयार हुआ जिसका फार्मूला क्या है, ए बी है। अब ए बी जो बना उसका मास कितना है, एम ए बी है। एक किसी टाइम टी के बाद, फाइनली याद रखिएगा किसी टाइम टी के बाद।
एक चीज याद रखिएगा, ये बताइए, मान लीजिए ए को रिएक्शन कराया, बी को रिएक्शन कराया, दोनों मिलके ए बी बना लिए, ए बी बन गया। यहाँ तो हमके क्या बोल रहा है कि ए और बी खत्म हो चुके हैं और पूरा का पूरा ए बी बन चुका है, पूरा का पूरा ए बी बन चुका है। कभी-कभी ऐसा होता है कि ए और बी में कोई ऐसा एलिमेंट, कोई ऐसा रिएक्टेंट रह जाता है, बचा रह जाता है, क्या हो जाता है, बचा, कोई जल्दी खत्म हो जाता है, तो वो आपको आगे पढ़ाएंगे, लिमिटिंग रिएजेंट का केस होता है। तो लिमिटिंग रिएजेंट यहाँ नहीं होना चाहिए मेरे प्यारे छात्रों, लिमिटिंग रिएजेंट नहीं होना चाहिए, इसका मतलब कोई भी चीज बचा नहीं होना चाहिए, तभी law of conservation of mass follow होगा। क्लियर है यहाँ तक कोई दिक्कत? अब कहोगे सर कैसे, मान लीजिए law of conservation of mass हमने फॉलो किया, शुरू में था, इस लास्ट में भी यहाँ बचा रह गया और अभी बन गया, तो वहां पे क्या होगा कि, अ, conservation of mass हमारा क्या होगा, फॉलो नहीं होगा। ठीक है, लिमिटिंग रिएजेंट नहीं होना चाहिए। लिमिटिंग रिएजेंट होते से, होगा तो क्या होगा कि mass of reactant, total mass of reactant equal to total mass of product. भाई टी इक्वल टू जीरो पे मास ऑफ रिएक्टेंट और टी इक्वल टू, अ, किसी टाइम पे मास ऑफ प्रोडक्ट, और दोनों को इक्वेट करेंगे तो इक्वल नहीं होगा, क्योंकि कुछ रिएक्टेंट बचा हुआ है। तो भाई जो रिएक्टेंट बचा हुआ प्रोडक्ट माइनस करना पड़ेगा। हाँ, ये लॉ को फॉलो करा सकते हैं, लेकिन कब होगा, जब आपको जो बचा हुआ अमाउंट है वो प्रोडक्ट में से माइनस करना पड़ेगा। हमने क्या कहा कि total mass of reactant at T equal to zero, और दूसरे साइड लिख दिया total mass of product at T equal to any time T after product formation लिख दिया। ठीक है, अब कुछ बचा रह गया, तो अगर उसको इस रूल को फॉलो कराना है तो क्या करना पड़ेगा, जो अमाउंट बचा हुआ उसमें से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, उसको माइनस करेंगे तब जाकर आपको पता चलेगा इक्वेशन बैलेंस हो रहा है। ठीक है, तो जो स्ट्रेट फॉरवर्ड इक्वेशन है उससे हम फॉलो नहीं कर पाएंगे, कुछ थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा उसके लिए। ठीक है, तो इस, इसमें क्या है, it means total mass of reactant reacted should be equal to total mass of product which are produce. जो हमारा प्रोड्यूस हो रहा है और जो हमारे रिएक्टेंट है रिएक्शन कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट की बात नहीं की है, तो हम ये मान लेंगे पहले if there is no limiting reagent, यहाँ पे अगर कोई लिमिटिंग रिएजेंट नहीं है तो डायरेक्टली हम कह सकते हैं इस लॉ के according, according to conservation of mass, conservation of mass, conservation of mass के अकॉर्डिंग कह सकते हैं कि total mass of reactants, total mass of reactants at t equal to zero, मतलब इनिशियली, ठीक है, At t equal to zero should be equal to total mass of product, total mass of, of product, ठीक है। टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट जो होगा टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट क्या होगा, इक्वल होगा। जैसे कह सकते हैं कि इनिशियली क्या था, M A plus M B था रिएक्टेंट का मास, और बाद में क्या हुआ, एम ए बी जो कि मास ऑफ क्या हो गया, प्रोडक्ट हो गया, जब फाइनली बन गया तो, तो आपको conservation of mass क्या है ये बताता है। तो conservation of mass क्या है कि टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट जो रिएक्ट किए हैं टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट के क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पे थोड़ा सा आप देख लेते हैं, मान लीजिए हमारे पास एम जी है और यहाँ पे मान लीजिए suppose that half O two है, रिएक्शन करके मान लीजिए कि एम जी ओ बना दिया, ठीक है, क्या बना दिया, एम जी ओ बन गया। ये हमारा एक एग्जाम्पल टाइप का है, ठीक है। M G plus half O two मिलके एम जी ओ बन गया, ठीक है। मान लीजिए ऐसा कहते हैं कि इसको एम जी को मैंने 24 ग्राम लिया, ठीक है, और half O two, half O two हमने मान लीजिए 16 ग्राम लिया, तो बताइए ये प्रोडक्ट का मास कितना होगा, ठीक है। हमने क्या किया कि 16 ग्राम ऑक्सीजन लिया और हमने क्या किया 24 ग्राम क्या लिया, मैग्नीशियम लिया, कि दोनों को जब कंबाइन करेंगे और फाइनल रिएक्शन होने के बाद कोई भी लिमिटिंग रिएजेंट अगर नहीं आपका बचता है तो बताइए हमारा प्रोडक्ट का मास कितना होगा। तो आपको पता है कि अभी आपने पढ़ा कि total mass of reactant at T equal to zero, जब हमने रिएक्शन को स्टार्ट किया था कि उस समय रिएक्टेंट का मास कितना था, तो रिएक्टेंट का मास कितना था, 24 प्लस 16 था, यहाँ पे क्या था 24, यहाँ पे था 24 प्लस हमारा क्या था 16 था, और total mass of product, product का मास हमसे पूछ रहा है तो हमारा मास ऑफ एमजीओ कितना हो जाएगा, ये हमारा 40 हो जाएगा। तो हमारा क्या हो जाएगा, मास ऑफ एमजीओ हो गया, टोटल हमारा कैलकुलेट करने के बाद क्या हो गया, 40 हो गया, ठीक है। तो हमारा मास क्या है कि एमजीओ का जो मास हमने कैलकुलेट किया वो हमारा 40 ग्राम हो जाएगा जब हम, हम 24 ग्राम मैग्नीशियम को, अ, 16 ग्राम ऑफ O2 से रिएक्शन कराएंगे। कभी कभी ऐसा होता है क्वेश्चन आपको कैसे पूछे जा सकते हैं, आपको ऑक्सीजन नहीं दिया होगा, ठीक है, मैग्नीज, मैग, एमजीओ दिया होगा और मैग्नीशियम दिया होगा, आपको ए वैल्यू पूछ लेगा, तो क्या करेंगे, सिंपल फार्मूले में रखेंगे, इसको इधर करके माइनस करके उसका निकाल लेंगे, इसका पूछेगा तो इन-, इसमें से इसका माइनस कर देंगे तो ये पता चल जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको घुमा के पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसमें अच्छे क्वेश्चन बनेंगे, जब लिमिटिंग रिएजेंट आ जाएगा तो हम आगे कराएंगे, लिमिटिंग रिएजेंट होगा तो हम कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हम आगे चलें, ठीक है। अब देखिए law of definite proportion, law of definite proportion का मतलब क्या होता है, जब आपका कोई भी कंपाउंड, जो कोई भी केमिकल जब बनता है तो उसके केमिकल के जो भी एलिमेंट्स होते हैं जब वो कंबाइंड होते हैं ना, तो <clears throat> जैसे मान लीजिए हमने वाटर कहा, तो चाहे आप 1 लीटर वाटर कहें चाहे आप 1000 लीटर वाटर कहें, फॉर्मूला तो एच टू ओ ही होगा, तो उसके फॉर्मूले में जो हाइड्रोजन होगा और ऑक्सीजन होगा उसका जो मास का जो रेशियो होगा वो हमारा एक फिक्स रेशियो में होगा। ऐसा नहीं हमने कहा कि 1000 लीटर ऑफ वाटर तो एच टू ओ का फार्मूला ही चेंज हो जाए, नहीं होगा ना। तो जब फार्मूला उसका नहीं चेंज होगा तो क्या होगा, जब फार्मूला उसका नहीं चेंज होगा तो हम ये कह सकते हैं कि जो उनके मास का रेशियो है, जो मास का डेफिनेट रेशियो है, वो हमारा क्या होगा, बिल्कुल भी उस मास का रेशियो में बिल्कुल भी आ, हमेशा क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। तो देखिए <clears throat> ये बोल रहा है कि law of definite proportion states that the sample of compound will always have the same proportion of the element by mass, ठीक है। हमें कह सकते हैं कि जो भी उसके एलिमेंट होंगे, ठीक है, किसी भी कंपाउंड में उसके जो केमिकल के जो उसके एलिमेंट के मास होंगे उनका जो रेशियो होगा वो हमारा क्या होगा, फिक्स हो गया। जैसे हमने ले लिया एग्जांपल के तौर पे, देखिए हमको नहीं पता है कि क्या किससे बन रहा है, लेकिन हमको ये पता है, मान लीजिए कि एक एन एच थ्री हमारे पास क्या है, कंपाउंड है, ठीक है। एक एन एच थ्री हमारा केमिकल बना हुआ है, किससे मिलकर बना हुआ है, नाइट्रोजन से और हाइड्रोजन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। किससे मिलकर बना हुआ है, नाइट्रोजन से और हाइड्रोजन से मिलकर बना हुआ है। आपको पता है कि इसमें देखेंगे तो क्या है कि इसमें वन नाइट्रोजन है और देखा जाए तो कितना है, तीन हाइड्रोजन है, ठीक है। वो एक नाइट्रोजन है और तीन क्या है, हाइड्रोजन है। अब देखिए इसमें अगर वन नाइट्रोजन का मास कितना हो जाएगा, फोर्टीन ए एम यू हो जाएगा, ठीक है। और हमारा तीन हाइड्रोजन का क्या हो जाएगा, तीन ए एम यू हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको ग्राम में लेते हैं तो क्या हो जाएगा, अगर मान लीजिए वन मोल दिया हो, वन मोल दिया हो, जब वो ग्राम में आ जाएगा तो वो यूनिट से कोई मतलब नहीं है, हमको रेशियो कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो हमारा फोर्टीन ग्राम हो जाएगा, थ्री ग्राम हो जाएगा। अब देखिए एक इसके मॉलिक्यूल में फोर्टीन ए एम यू नाइट्रोजन है और हमारे पास थ्री ए एम यू क्या हाइड्रोजन है। अगर हम आपसे कहें कि मास ऑफ, मास ऑफ नाइट्रोजन का रेशियो अपन मास ऑफ हाइड्रोजन का रेशियो बताइए कितना होगा, तो हम क्या कहेंगे, हमें कहेंगे ऊपर हमारा 14 है और नीचे हमारा क्या 3 है, तो 14 बाई थ्री रेशियो आ गया। मतलब क्या हुआ, अगर आपका एक एन एच थ्री बना हुआ है, एक केमिकल एन एच थ्री है, तो उसके जो एलिमेंट हैं, जो नाइट्रोजन है, जो हाइड्रोजन है, उसके मास का रेशियो जो है हमेशा हमारा क्या होगा, फिक्स होगा। इसी को बोल रहा है हमारा डेफिनेट होगा, या हम कह सकते हैं ये हमारा क्या होगा, फिक्स्ड होगा, ठीक है। अब कैसे पता करेंगे फिक्स है, जैसे आपको लगे कि सर ऐसे कैसे, तो मान लीजिए सपोज that हमने ले लिया, हमने यहाँ पे ले लिया टेन एन एच थ्री ले लिया, ध्यान दीजिएगा टेन एन एच थ्री लेंगे तो ये बताइए यहाँ पे टेन नाइट्रोजन हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टीन हाइड्रोजन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, थर्टीन हाइड्रोजन हो जाएगा, ओके, थर्टीन हाइड्रोजन हो, थर्टी हाइड्रोजन हो जाएगा। अब देखिए हम मास की बात करें तो mass of N two divided by mass of H two हमारा कितना हो जाएगा, या मास ऑफ हाइड्रोजन, एन टू है, एच टू है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन का जो मास होगा वो हमारा क्या होगा, ऊपर हो गया आपका टेन इंटू फोर्टीन और नीचे क्या होगा हमारा थर्टी इंटू वन। तो आपको पता है थ्री टाइम्स में कैंसिल आउट होगा तो हमारा फाइनली क्या बच जाएगा, टेन बाई थ्री बचेगा। मतलब अभी भी ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, यहाँ पे 14 है, ये हमारा 14 होगा, ये हमने यहाँ पे 14 बाई थ्री होगा। तो मतलब क्या हुआ, कभी भी रेशियो क्या है सेम है, चाहे आप 1 लीटर लें चाहे आप 1000 लीटर लें, लेकिन जो हमारा केमिकल बन गया उस केमिकल का, उस केमिकल का जो एलिमेंट होंगे उनके मास का प्रोपोर्शन क्या होगा, हमेशा क्या होगा, डेफिनेट होगा। तो याद रखिएगा। अब क्वेश्चन इस पे कैसे पूछे जाते हैं, कभी-कभी इस पांच जो भी लॉ पढ़ेंगे उस लॉ पे डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाते हैं आपके नीट में, आपके जेईई मेंस में। तो याद रखिएगा एकदम एक बेसिक फंडा आपको क्लियर होगा, आप बिल्कुल भी इस प्रोसीजर से जाएंगे तो कभी आपके क्वेश्चन गलत होने के चांसेस, अगर क्वेश्चन उसे गलत होने के चांसेस बिल्कुल भी कम होंगे, निग्लिजिबल होंगे, मतलब हमेशा सही करके आएंगे। जैसे आपको एक एग्जांपल भी करा देते हैं, ठीक है। Calculate amount of nitrogen required for, for complete reaction with, complete reaction with 50 gram hydrogen. अब बताइए 15 ग्राम हाइड्रोजन से रिएक्शन करने के लिए कंप्लीटली नाइट्रोजन का कितना मास रिक्वायर्ड होगा, नाइट्रोजन का कितना मास रिक्वायर्ड होगा, कितना जरूरत पड़ेगी। तो आप अपनी, अब ये आपने पढ़ा कि जो हमारा मास का रेशियो होता है सर, मास का रेशियो होता है mass of N two upon mass of H two, अभी हमने पढ़ा है किसके इक्वल होता है, 14 अपान 3 के रेशियो के बराबर होता है, फिक्स्ड रेशियो में होता है। तो सर यहाँ पे मान लिया अमाउंट, हमने मान लिया इसको x मान लिया सपोज that, तो सर यहाँ पे x दिया है नाइट्रोजन का मास ऊपर और इस हाइड्रोजन का सर कितना दिया है 15 दिया हुआ है, ठीक है। अब इस रिएक्शन को सॉल्व कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे 3 इंटू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा 14 इंटू 15 हो जाएगा, और 3 से इसे डिवाइड करेंगे 15 से तो 5 टाइम हो जाएगा, तो x इक्वल टू हो जाएगा आपका 14 इंटू फाइव इक्वल टू 70 ग्राम। इसका मतलब क्या है, हमको 15 ग्राम एच टू को कंप्लीटली रिएक्शन करने के लिए नाइट्रोजन के साथ मुझे नाइट्रोजन की कितनी अमाउंट की जरूरत पड़ेगी, तो मुझे कह सकते हैं 70 ग्राम की जरूरत पड़ेगी। देखिए हम आगे स्टोइकियोमेट्री पढ़ेंगे तो स्टोइकियोमेट्री में क्या पढ़ेंगे कि उस समय इक्वेशन पढ़ेंगे, पहले इक्वेशन लिखेंगे N two plus three H two gives two N H three, A लिखेंगे हम, ये क्या बोले इस रिएक्शन को लिखेंगे, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमने अभी लॉ नहीं पढ़ा है, हमने स्टोइकियोमेट्री नहीं पढ़ा है, तो हमें मानते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन को इससे ना करने के बजाय डायरेक्टली अगर इससे करें तो हम कैसे कर सकते हैं, एक सिंपल वे में कर, कर सकते हैं। अदरवाइज जब आप स्टोइकियोमेट्री पढ़ लेंगे तो उसमें क्या है, उससे डायरेक्टली देख के भी बता सकते हैं, उसमें और भी थोड़ा, थोड़ा कंसेप्ट अच्छा है और उसे तुरंत भी देख के बता देंगे, कम टाइम लगेगा। लेकिन यहाँ पे क्या एक सिंपल बाय the way अगर कोई भी आपको नहीं याद है, इतना तो याद रहेगा ही रहेगा, ये रेशियो अगर आप याद है तो इस क्वेश्चन को आप कर लेंगे, इजिली कर लेंगे, ठीक है।
तो आगे चलें मेरे प्यारे छात्रों, चलिए आइए अब तीसरे लॉ पे आए हैं। आपका क्या है? Law of multiple proportion. क्या है? Law of multiple proportion. अगर सर अभी तो आपने पढ़ाया law of definite proportion, law of multiple proportion कहाँ आ गया? इसका क्या मतलब है? Law of multiple proportion का क्या मतलब है? तो देखिए क्या है, मल्टीपल का मतलब ही हुआ कि अगर हमारे कई में अलग अलग अगर हमारे मासेस हैं तो, तो देखिए सबसे पहले देख लीजिए, it states that when two element combined with each other, हमारा दो एलिमेंट हैं एक दूसरे से कंबाइन कर रहे हैं, लेकिन याद है to form more than one compound, दो या दो से अधिक एलि-, दो एलिमेंट ऐसे हैं कि कंबाइन होते हैं और एक से अधिक कंपाउंड बनाते हैं। जैसे अगर हमने मान लिया कि हाइड्रोजन और प्लस ऑक्सीजन मिलके हमने क्या बनाया था, एक हमारे पास एच टू ओ बनाया था, ठीक है, किसी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपने ये भी तो पढ़ा है कि जब हाइड्रोजन कभी-कभी ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या बना लेता है, एच टू ओ टू भी तो बनाता है, क्या बनाता है, एच टू ओ टू भी बनाता है। तो मेरे पास क्या है कि एक यही सेम दो हमारे पास एलिमेंट हैं जो कंबाइन तो कर रहे हैं और एक से अधिक मॉलिक्यूल बना रहे हैं, कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है। जैसे more than one compound, the weight of one element, याद रखिए क्या बोल रहा है, the weight of one element that combine with fixed weight of other. याद रखिए क्या बोल रहा है कि जब दो एलिमेंट हो और कंबाइन हो और एक से ज्यादा कंपाउंड बनाए, एक से ज्यादा हमारे मॉलिक्यूल बनाए, तो ये बोल रहा है कि उसमें मान ले ए है और बी है, दो हमारे अलग अलग है, दोनों कंबाइन हो रहे हैं, A B, A B two, A B three, कई टाइप के कंपाउंड बना रहे हैं। तो वो बोल रहा है कि एक जिसका मास फिक्स्ड हो और एक का मास फिक्स नहीं हो, तो देखिए क्या बोल रहा है कि the weight of one element combined with fixed mass of other. मेरा फिक्स नहीं, ए का फिक्स नहीं था, बी का फिक्स था, तो क्या बोला, mass of A which combined with mass fixed mass of B, B का मास फिक्स है, ए का फिक्स नहीं है, तो ए का फिक्स नहीं है तो दोनों में क्या होगा, मास अलग अलग होगा, तो जो अलग अलग मास होगा उसका रेशियो की बात कर रहा हो, ठीक है। तो other are in the ratio of small whole number, तो उनका जो रेशियो होगा स्मॉल होल नंबर में होगा। मतलब क्या हुआ, ए और बी दो कंबाइन कर रहे हैं, A B, A B two, A B three, A B four बना रहे हैं, ठीक है। तो उसमें ए का मास क्या हो गया, फिक्स हो गया, बी का क्या हो गया, वेरी कर रहा है, क्यों, क्योंकि बी में एक में वन है, एक में बी टू है। तो क्या कह सकते हैं कि बोल रहा है कि जो बी का मास है, बी का मास है जो फिक्स्ड मास ऑफ ए से रिएक्शन कर रहा है, उसका खुद का मास सभी कंपाउंड में, उसके खुद के मास का रेशियो सभी कंपाउंड में क्या होंगे, एक सिंपल होल नंबर में होंगे। समझ में आया मेरे प्यारे छात्रों? नहीं आया तो एक बार और देखो। हमने कहा when two element combine to form more than one molecule, एक से अधिक अगर मॉलिक्यूल बना रहे हैं तो याद रखिएगा जो वो element which react with, which react with fixed mass of other. जरा देखो यहाँ पे, यहाँ पे इसका मास दो है, इसका अगर मास की बात करें तो इसका मास हमारा क्या होगा, दो होगा, इसका हमारा क्या होगा, सिक्सटीन होगा। इसमें इसका अभी भी दो है और इसमें हमारा क्या है, थर्टी टू है। तो बोल रहा है कि one, one which react with fixed mass of other, a fixed mass of other, ठीक है। अब बोल रहा है कि मास ऑफ ओ टू, या ये कहें कि, आ, when two element combine to form more than one compound, then mass of one element which combined with fixed mass of other will be in simple whole number ratio। तो इनके जो मास का रेशियो होगा एक सिंपल होल नंबर में होगा। तब देखिए कि mass, mass of O two, O two in H two O two, H two O two divided by mass, mass of O two, O two in H two O. अगर दोनों की बात करें तो हमारा क्या है, mass of O two in H two O two हमारा क्या है, आपको पता थर्टी टू है, और इसमें हमारा क्या है, सिक्सटीन है, तो हमारा क्या है, टू रेशियो वन में हो गया, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि यहाँ पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन रिएक्शन तो कर रहे हैं, लेकिन हाइड्रोजन का मास फिक्स है। जब दो एलिमेंट कंबाइन करें और एक मा-, एक का मास फिक्स्ड हो तो दूसरे का मास जो होगा, जितने भी एलिमेंट होंगे सब में अगर उनका रेशियो निकाला जाए तो एक सिंपल होल नंबर रेशियो में होगा। When two element combine to form more, more than one, uh, compound, when two element combine to form more than one compound, then mass of one element which combined with fixed mass of other will be in simple whole number ratio. तो यहाँ तक क्लियर आपको। चलिए अब आते हैं फोर्थ लॉ पे। ये हमारा क्या, law of reciprocal proportion. Law of reciprocal proportion क्या होता है, अब देखिए ये आपका लॉ जो है आपके बुक में नहीं है, आ, कभी-कभी आपके एडवांस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी हो जा, आ जाता है। तो क्या है कि ये सिंपल लॉ से भी कर सकते हैं, लेकिन लॉ ऑफ रेसिप्रोकल से थोड़ा सा वो चीज ईजी हो जाता है। तो आपका ये सिलेबस में तो नहीं है, फिर भी इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन क्या होता है, कभी-कभी इसको अगर कंपटीशन में तो आपको आंसर निकालना है और सीधे टिक करना है, तो कभी-कभी इसका यूज हो सकता है, इसका यूजफुल हो सकता है। तो इसके बाद देखते हैं क्या है। तो law of reciprocal proportion में कह रहा है कि the law states that if two different element combined separately with fixed mass of third element. याद रखिएगा अभी इसके पहले क्या था कि एक दो ही एलिमेंट थे और एक का मास फिक्स था। इसमें क्या है कि तीन एलिमेंट हैं और एक का मास फिक्स है और दो का फिक्स नहीं है। नहीं, एक का फिक्स है, बाकी दोनों का क्या है, फिक्स नहीं है। उस समय हम क्या देखेंगे, देखिए the law states that if two different element combined separately with fixed mass of third element, combined separately, तीन एलिमेंट हैं, एक तो एक का तो फिक्स है, बाकी दो हैं, इससे एक बार रिएक्शन कर रहा है, एक बार इससे रिएक्शन कर रहा है, मतलब क्या हुआ, थर्ड फिक्स्ड वाले से एक बार ए रिएक्शन कर रहा है, एक बार बी रिएक्शन कर रहा है सेपरेटली, ठीक है।
Third, the ratio of mass in which they combine are either the same or in the simple multiple ratio of masses in which they combine with each other. ठीक है, ओबियस सी बात है, बोला कि जो अपने से जो, अब देखिए तीन हमारे पास हैं, ए और बी और सी। इस पे एक आपको कुछ ये भी कराया था, हाँ एक एग्जांपल देख लीजिए, एक मेरे पास पहले एग्जांपल देखिए फिर पीछे आएंगे। ये हमारे पास सी है, ठीक है, हमारे पास हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, याद रखिए। अब देखो यहाँ पे अगर हमें कहें कि कार्बन से रिएक्शन करना है, कार्बन से इसका मास हमारा फिक्स्ड है, इसका हमारा क्या मास है, ये हमारा फिक्स्ड है, तो क्या कहेंगे, हाइड्रोजन कार्बन से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, सी एच फोर बनाएगा, और हमारा ऑक्सीजन कार्बन से रिएक्शन करके क्या बना लेगा, हमारा सी ओ टू बना लेगा। लेकिन अभी भी देखो यहाँ पे एक भी सी कार्बन है और यहाँ भी एक भी कार्बन है, मतलब इस कार्बन का मास चाहे इससे रिएक्शन करे चाहे इससे रिएक्शन करे क्या है, फिक्स्ड है। ध्यान समय ना, मेरे पास तीन एलिमेंट है, तीन एलिमेंट में एक का मास फिक्स है। जब ये इससे रिएक्शन करता है हाइड्रोजन से तो इसका मास कितना है, कार्बन एक ही है, एक ही कार्बन है, यहां से इससे करेगा तो भी एक ही कार्बन है। अब ये बोल रहा है कि जो हाइड्रोजन इससे रिएक्शन कर रहा है, ध्यान देना, मैं यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना इस बात को, तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। हमने कहा जो हाइड्रोजन और कार्बन से फिक्स्ड मास ऑफ अदर से जो रिएक्शन कर रहा है और जो मास ऑक्सीजन का कार्बन से रिएक्शन कर रहा है, ध्यान देना, तो हाइड्रोजन कार्बन से क्या है, फोर हाइड्रोजन है, फोर हाइड्रोजन है, और ऑक्सीजन कार्बन से क्या है, दो ऑक्सीजन है, तो इससे हम क्या कहेंगे, four into one divided by two into सोलह, तो हमारा क्या हो जाएगा, वन अपान क्या हो जाएगा, एट आ गया। ठीक है, वही बोल रहा है कि ये फिर से दोबारा रिपीट कर रहे हैं, जब हमारे पास तीन एलिमेंट हो और एक एलिमेंट फिक्स हो, बाकी दोनों एलिमेंट अगर इस फिक्स्ड मास से रिएक्शन करते हैं तो जो इनके मास का रेशियो होता है इससे रिएक्शन करने में, जो इससे कंबाइन करने में जो इसके मास का रेशियो होता है वन बाई एट, वही रेशियो सेम या तो इसके में होगा या तो इसका सिंपल मल्टीपल, अ, होल नंबर में होगा, इसका, इसका मल्टीपल में होगा। ठीक है, तो अब देखो इसमें जरा देखना, इसमें हमारा क्या है, दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, तो कह सकते हैं two into one divide by सोलह इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये हमारा कंपाउंड क्या है, सी एच फोर है, और ये हमारा क्या है, सी ओ टू है। एक हमारा सी एच फोर, एक हमारा सी ओ टू। अब हमारा कंबाइनिंग एलिमेंट कार्बन और हाइड्रोजन है, और यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन है। फिक्स्ड मास बताओ किसका है, कार्बन का है। इस कार्बन का हमारा मास क्या है, हमारा फिक्स्ड है। ठीक है, यहां तक किसी कोई डाउट? ठीक है, यहाँ पे इसका हाइड्रोजन ऑक्सीजन का मास डिफर हो रहा है। अब देखो कंबाइनिंग वेट, ये हमारा कार्बन का ये है जो कि हमारा बारह है, ये मेरा फिक्स्ड है। तब बताइए कि जो हमारे पास ए है ये हमारा किसका, हाइड्रोजन का है, और ये हमारा क्या है, ऑक्सीजन का है। इनके रेशियो क्या है, four upon thirty two equal to one upon eight है। ठीक है, तो यही सेम अगर आपस में वो रिएक्शन करते हैं तो उनका भी रेशियो क्या होगा, वन बाई एट होगा। मतलब अगर तीन एलिमेंट हैं, when two element combined with fixed mass of other separately, then ratio of mass of these two element separately should be equal to और in multiple proportion of mass of both when they combine each other. जब आपस में कंबाइन करेंगे तो उनमें जो रेशियो होगा वही अगर इससे कंबाइन कर रहे हैं उसका जो रेशियो होगा दोनों का क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, रेसिप्रोकल में एक बार और लास्ट बार समझा देते हैं क्योंकि रेसिप्रोकल में दिक्कत आ जाती है समझने में। ठीक है, वेन हमारे पास मान लीजिए तीन एलिमेंट हैं, तीनों एलिमेंट कंबाइन, तीन एलिमेंट आपस में कंबाइन नहीं कर रहे हैं, किसी एक का मास फिक्स रख दीजिए, बाकी ए एलिमेंट और ए एलिमेंट दोनों सेपरेटली रिएक्शन कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, इस एलिमेंट को मान लीजिए सी आपने फिक्स कर दिया और ए से रिएक्शन कराए, जब ए से रिएक्शन कराए देखिए दस ग्राम लग रहा है, बी से रिएक्शन कराए तो बीस ग्राम लग रहा है, तो दस बटे बीस क्या होगा, ten upon twenty, one by two. वही अगर ए और बी आपस में रिएक्शन करेंगे तो इनका भी रेशियो वन बाई टू ही होगा, या वन बाई टू के मल्टीपल में, वन बाई टू के मल्टीपल का मतलब टू बाई फोर, तो वही हमारा फाइनली रेशियो कट के क्या हो जाएगा, वन बाई टू ही आ जाएगा। ठीक है, यहां तक किसी कोई डाउट? आगे चलें मेरे प्यारे छात्रों, कभी भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जैसे पूछ लीजिएगा। ठीक है, गैसे Gay Lussac law of gases volumes, gases volume के लिए गैलुसेक लॉ हम पढ़ेंगे कि गैलुसेक लॉ है क्या। ठीक है, तो देखिए क्या है Gay Lussac law of gases volume क्या कहता है कि सबसे पहले तो गैलुसेक ने 1808 में दिया था, तो, तो आप पढ़ते आ रहे हैं पहले से ही। अब देखो, he observe that when gases combine और produce in a chemical reaction they do so in simple ratio by volume provided all gas are at the same temperature and pressure. याद रखिएगा, इसको हम लॉ, गैसेस लॉ जब पढ़ाने पीवी इक्वल टू एनआरटी, आपको आगे आपने टेंथ में पढ़ के आए होंगे, पीवी इक्वल टू एनआरटी किसके लिए होता है, ये हमारे गैसेस के लिए होता है। ये हमारे किसके लिए, गैस, आइडियल गैस इक्वेशन होता है पीवी इक्वल टू एनआरटी। तो यार सोचो जरा, इस गैलुसेक लॉ को पढ़ने के लिए सबसे पहले एक बार, एक बार थोड़ा सा नजर डाल देते हैं जो आप टेंथ में इसको पढ़ के आए हैं, और नहीं पढ़ के आए हैं तो याद रखिएगा, कोई भी गैस है, कोई भी गैस है जिसका प्रेशर पी है, जिसको जिस कंटेनर में रखा गया है उस कंटेनर वॉल्यूम we है, उसके नंबर ऑफ मोल्स अगर एन है, आर उसके गैस कांस्टेंट है, टी उसका टेम्परेचर इन केल्विन है, तो उसका जो इक्वेशन होता है, उस आइडियल गैस का इक्वेशन होता है पीवी इक्वल टू एनआरटी होता है। ठीक है, अब बताइए ये बोल रहा है, या यहां पर देखो at same temperature and pressure, अगर आप टेम्परेचर और प्रेशर को सेम कर देंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर और प्रेशर को सेम कर दीजिए, जरा बताओ, टेम्परेचर को सेम कर दीजिए और प्रेशर को सेम कीजिए तो V इक्वल टू क्या होगा जरा बताओ, N R T upon P, ये सब कांस्टेंट हो जाएंगे कि एन को छोड़ के सभी कांस्टेंट होंगे कि नहीं होंगे? तो ये बताओ सभी, सभी कांस्टेंट होंगे एन को छोड़कर, जो रेशियो होगा वही बोल रहा है that when gases combine और produce in a chemical reaction they do so in simple ratio by volume. जैसे हमने कहा यहाँ पे हाइड्रोजन को मिलाया और 100 एम एल, ऑक्सीजन को मिलाया 50 एम एल इन वाटर। अब देखो कैसे हमने H two plus half O two को मिलाया और इसको क्या मिल गया मेरा H2। एक बार तुम इससे समझ लो, इससे समझ लोगे तो कभी जिंदगी में नहीं भूल सकता। जैसे आपको पता है इसको मोल देखा जाता है, इसके आगे कितने मोल हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट में, वन मोल है, इसका कितना है, हाफ मोल है, और ये कितना बन रहा है, वन मोल है। तो ये जरा बताओ, तुम, तुम खुद बताओ कि <clears throat> अगर आर सेम है, टी सेम है, तो पी सेम है, तो इसे क्या कर सकते हैं, वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा। आगे एक रूल पढ़ोगे वो भी इसी पे बेस है, लेकिन इस रूल को भी इसी से समझ लो, अगर इससे समझ लोगे तो कभी नहीं भूलेगा, अगर इससे समझ लोगे तो कभी नहीं भूलेगा, ठीक है। तो वी हमारा नंबर ऑफ मोल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया। तो मतलब क्या हुआ, अगर आप यहाँ पे H2 को 100 एम एल लेते हैं, H2 plus half O2 gives हमारा क्या है, H2 है, ठीक है। अगर इसको हम लेते हैं, मान लीजिए कि वन मोल आपको पता है यहाँ पे टू, वन बाई टू दिया है और यहाँ पे वन दिया है, ठीक है। यहाँ पे अगर लेते हैं मान लीजिए सौ एम एल, अरे बताओ सौ एम एल कह रहा है तो जो इसका रेशियो होगा वही वॉल्यूम का रेशियो होगा। अभी तो आपने पढ़ा कि PV equal to NRT से क्या कर सकते हैं, ये बस फॉलो करो इस लॉ के लिए, आगे लॉ भी उसी पे फॉलो होगा, पहले इसके यूज कर लो एक बार, तो हंड्रेड एम एल हो जाएगा। ये हमारा क्या होगा, ये आपको ओबियस सी बात है फिफ्टी एम एल होगा, और इसका रेशियो वन टू वन है तो ये भी हमारा क्या होगा, हंड्रेड एम एल होगा। यहाँ तक कभी कभी लोग ये कहते हैं सर ये तो हंड्रेड एम एल है और ये वन, ये फिफ्टी एम एल है, तो कंबाइन करके तो वन फिफ्टी एम एल हो जाएगा। बेटा वो conservation of mass होता है, conservation of वॉल्यूम कहीं पढ़ा है क्या? पढ़ा है क्या? नहीं पढ़ा है ना, तो conservation of वॉल्यूम नहीं होता है, ठीक है, conservation of mass होता है। क्यों? क्योंकि इसका नेचर, इसका नेचर अलग है। जब प्रोडक्ट बन रहा है तो उसका नेचर कुछ और है, तो उसके नेचर में हो सकता है कि मॉलिक्यूल पास पास आ जाएं, हो सकता है मॉलिक्यूल दूर दूर चले जाएं, तो उसका वॉल्यूम अलग होगा। इनके बिहाफ पे, इनके रेशियो में हो सकता है जो इनके मोलर रेशियो होगा, provided that temperature and pressure should be same. Temperature और प्रेशर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो आ गए फिर से, the volume of hydrogen and oxygen which combined together hundred M L fifty M L bear in a simple ratio two ratio one. तो ये बोल रहा है कि जब भी कभी आप पढ़ेंगे तो जो हमारा यहाँ से volume of, volume of H two upon volume of O two होगा at constant temperature and pressure, वो हमेशा क्या होगा, वन रेशियो टू में होगा। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। यही आपको पढ़ने की, यही आपको मेमोराइज करने की जरूरत है। एक बार इसके मोल पता है तो डायरेक्टली उससे कंपैरिजन कर लीजिएगा, ठीक है। आपको इन टॉपिक्स पे क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में आपको कराया जाएगा। अभी इस पे कोशिश करते हैं कि आज हम थ्योरी बता दें, जो भी प्रैक्टिस सेशन में या अगले क्लास में क्वेश्चन कराया जाएगा। हो सकता है कि आप अगर टेलीग्राम चैनल पे अगर आप जुड़े हैं क्लास 11th के बैच में, तो आपको हो सकता है असाइनमेंट वहां प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो जो भी असाइनमेंट आपको प्रोवाइड किए जाएंगे किस पे होगा, टेलीग्राम पे होगा। तो मेरे प्यारे छात्रों, टेलीग्राम को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हमारे और अदर भी चैनल हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, उसको भी बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पर और भी सब्जेक्ट आपको और कंपटीशन की कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन के सीरीज वहाँ से मिल सकते हैं जो आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं, ठीक है। तो मेरे प्यारे छात्रों, चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। चलिए एक लॉ और है उसे खत्म करते हैं।
avogadro law. तो avogadro law हमारा क्या है, याद रखिएगा अभी हमने जो बताया उसी के बेसिस पे है कि अब देखिए ये बोल रहा है, अब हमने अभी को क्या पढ़ा, अगर हमारा PV equal to NRT है, ध्यान दीजिएगा PV equal to NRT है, तो ये बताइए हमने अगर P और T हमारा दोनों क्या है, कांस्टेंट है, क्या है मेरे प्यारे छात्रों, कांस्टेंट है, तो ये कह सकते हैं कि नहीं V equal to N R T upon P equal to K P, sorry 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 K N, K N कर सकते हैं, क्यों, K हमारा कांस्टेंट है, हमने K को क्या मान लिया, एक कांस्टेंट मान लिया, क्यों, क्योंकि आपको पता है जब आपको A भी कांस्टेंट है, R भी कांस्टेंट है, T भी कांस्टेंट है, P भी कांस्टेंट है, तो क्या होगा, हमारा तीनों को मिलकर K value लिख लिया। यहाँ पे वेयर लिख सकते हैं कि K equal to मेरा क्या होगा, R T अपान P होगा, जो कि एक कांस्टेंट वैल्यू आएगी, ठीक है। तो कह सकते हैं यहाँ पे V is directly proportional to क्या हो गया, N हो गया, ठीक है, क्या हो गया, N हो गया। ये बताइए N हो गया तो ये कह सकते हैं, अब देखो ये इस इक्वेशन को देख लीजिएगा, इस इक्वेशन को वन ले लीजिए, ठीक है, एक इक्वेशन को वन ले लीजिए। अब जरा बताइए मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स इक्वल टू क्या होता है, हमने बताया थे number of moles into Avogadro number होता है। ये आपको पता है कि जो भी मॉलिक्यूल्स निकालते हैं, टोटल मॉलिक्यूल्स क्या हैं आपको पता है, एक मोल में 6.022 into ten to the power twenty three molecules होते हैं, तो एन मोल में कितने हो जाएंगे, याद रखिएगा जब मोल हम पढ़ेंगे अभी आगे, उस समझने के लिए आपको बता रहे हैं, इसकी जरूरत तो नहीं है बट समझने के लिए आपको बता रहे हैं कि जो भी हमारे मॉलिक्यूल होंगे, जो हमारे मॉलिक्यूल होंगे वो number of moles into Avogadro number के बराबर होते हैं। तो ये बताइए अगर मॉलिक्यूल हमारे पास N one upon N two करें तो जरा बताइए यहाँ पे क्या हो जाएगा, N one into N A divided by N two into N A हो जाएगा, एक कैंसिल होके क्या हो जाएगा, N one upon N two हो जाएगा, ठीक है, ओके। अब इस इक्वेशन को मान लीजिए टू, ठीक है, और यहां से देखिए V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को क्या लिख सकते हैं, V one upon V two equal to N one upon N two. इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास वॉल्यूम का रेशियो होगा वो हमारा क्या होगा, मोल के रेशियो के बराबर होगा, और जो हमारा मोल का रेशियो होगा वो किसके बराबर होगा, मॉलिक्यूल के रेशियो के बराबर होगा। तो फाइनली कह सकते हैं कि अगर टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट है, सेम है, तो हमारा जो वॉल्यूम का रेशियो होगा उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल के रेशियो के क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। वॉल्यूम का रेशियो मोल के रेशियो के बराबर, मोल का रेशियो मॉलिक्यूल के रेशियो के बराबर। तो क्या कह सकते हैं कि जो वॉल्यूम का रेशियो है उसके मॉलिक्यूल के रेशियो के क्या होगा, बिल्कुल बराबर होगा। तब देखिए लॉ, avogadro law स्टेटमेंट क्या है, under the same condition of temperature and pressure.
याद रखना है ये बहुत equal volume of different contain and equal number of molecule. मतलब अगर टेम्परेचर और प्रेशर सेम है तो वॉल्यूम अगर दो गैसेस के सेम है, वॉल्यूम अगर we one we to बराबर है तो एन वन एन टू भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो कैपिटल एन वन एन टू भी बराबर होंगे, उनके मॉलिक्यूल भी बराबर होंगे। समझ में आया? तो मेरे कह सकते हैं कि अगर हम टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट है तो किसी भी गैस का अगर हमारे पास वॉल्यूम कांस्टेंट सेम है तो उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी क्या होंगे, सेम होंगे। <coughs> अब लॉ आपके खत्म हो गए। ये Dalton's law of atomic theory जो पहले से आप टेंथ नाइन्थ भी पढ़ते आए हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं इसको भी। आ, <clears throat> आपका टाइम अब होने वाला है तो इसको लास्ट टॉपिक है, इसे खत्म कर चलते हैं। देखिए डाल्टन्स लॉ एटॉमिक थ्योरी क्या है कि उन्होंने कहा कि element are made up of tiny particle called atoms. Obvious बात है, हमारे पास एटम सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, क्या होता है, एटम होता है। तो जो भी हमारा एलिमेंट है वो क्या होता है कि एटम से मिलकर ही बना होगा, ठीक है। जैसे हमने कहा कि सी ओ टू कार्बन से, ऑक्सीजन से, हमने कहा कि एन टू हो गया, एच टू हो गया, ओ टू हो गया, तो हमारे क्या है उसी एक एटम से मिलकर बने हुए हैं, ठीक है। बोल रहा है all atoms of the given element are identical, ठीक है। अगर एक किसी एलिमेंट की बात करें जैसे एन टू, एन टू के जितने भी एलिमेंट हैं, नाइट्रोजन है, तो हमारे क्या है, आइडेंटिकल हैं। Atoms of one element that combine with atoms of another element to form compound. अब देखो जब एक एलिमेंट का हमारा मान लो नाइट्रोजन, दूसरे का ऑक्सीजन रिएक्शन करेगा, क्या NO2 मान लो बना लिया। Given compound always है the same relative number and types of atom, सही बात है। तो N2 और H2 को रिएक्शन कराए, N2O2 को रिएक्शन कराए, H2O2 को रिएक्शन कराए, तो क्या बना, एक H2O compound बना। तो बोला कि H2O में जो उसका रेशियो होगा वही H2O2 ratio करेंगे, बनाएंगे तो भी क्या होगा, सेम रिलेटिव नंबर्स होगा। एटम्स आर, अब हमने क्या कहा कि atoms of one element combined, वैसे मान लो कि H2 है, ठीक है, इसको हमने क्या किया, हाफ O2 से रिएक्शन कर दिया, ये O2 से रिएक्शन कर, with atoms of other element to form compound, compound हमने बना लिया, ठीक है, कंपाउंड हमारा क्या बने, H2O बन गया, ठीक है। A given compound always has the same relative numbers and the types of atom, सही बात है। अगर यहाँ पे दो हाइड्रोजन रिएक्शन कर रहा है तो यहाँ भी दो हाइड्रोजन होंगे, यहाँ पे एक ऑक्सीजन रिएक्शन कर रहा है, क्यों, क्योंकि one by two into one, तो टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन, तो यहाँ पे वन ऑक्सीजन होंगे, ठीक है। अब देखिए atoms are indivisible in the chemical process, सही बात है, सबसे स्मॉलेस्ट क्या है, एटम हो गया। That is atoms are not created, और अब वही बात है कि conservation of mass है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है, तो आपको पता है कि एटम्स को नाइदर भी क्रिएटेड नॉर भी डिस्ट्रॉयड, सही बात है, ना तो उसको मास को किसी को क्रिएट किया जा सकता है, ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, ठीक है। In a chemical reaction, a chemical reaction simply changes the way the atoms are group together. ये क्या करता है कि बस एक कुछ चेंज नहीं करता, जो एटम आपके रिएक्टेंट में होंगे वही एटम प्रोडक्ट में होंगे, लेकिन क्या करेगा, अरेंजमेंट चेंज कर देगा। जैसे यहाँ पे H2 था कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन से रिएक्शन किया हुआ था, यहाँ पे O2 oxygen oxygen से रिएक्शन किया था, लेकिन जब कंपाउंड बना तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन से कंबाइन हो गया, तो जो उनका सिचुएशन है, जो उनके कनेक्टिंग लिंक्स है, उसको क्या कर दिया, चेंज कर दिया। जैसे हमने वही कहा, एक हाइड्रोजन हाइड्रोजन से, हमने ऑक्सीजन ऑक्सीजन से रिएक्शन किया हुआ है, जब कंपाउंड करके मान लीजिए ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन ये हाफ लेंगे यहाँ पे, तो हमारा क्या होगा, अब मान लीजिए कि ऑक्स ये हमारा बन गया। तो अभी तक क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन से, तो बोल क्या रहा है कि changes the atoms group together, जो एटम्स ग्रुपिंग में है उनका हमारा क्या है, कनेक्टिंग लिंक्स जो है उसको चेंज कर दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कनेक्टिंग लिंक्स क्या हो गया, चेंज हो गया। तो मेरे प्यारे छात्रों, आज का क्लास आपका यहीं खत्म करते हैं। आ, इसको जाकर अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। इसका जो भी हमारा नोट्स होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आपकी जो क्लासेस होंगी स्केड्यूल में जारी है, आपके टेलीग्राम चैनल पे स्केड्यूल भी है और आपको एक स्केड्यूल का वीडियो भी है, तो अपना इलेवंथ का स्केड्यूल देख लीजिएगा, उसी के अकॉर्डिंग उसी टाइम पे अपने टाइम को फ्री रखिएगा, खा पी के बिल्कुल भी तैयार रखेंगे और आएंगे और बिल्कुल भी क्लास करेंगे। और madhuban sir के साथ बिल्कुल भी फ्री में पूरी अच्छे तरीके से लगेंगे, ताकि आपको कहीं और चीज़ें करने की जरूरत नहीं है। बहुत अच्छे तरीके से आपके एग्जामिनेशन की तैयारी होगी और आपके एग्जामिनेशन तक हम कोशिश करेंगे उसके पहले ही, हर एग्जाम के पहले आपको कोर्स बिल्कुल खत्म होगा। तो मेरे प्यारे छात्रों, चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी मेरे चैनल के लिंक हैं उसको भी जरूर सब्सक्राइब करें। हाँ, और ध्यान रहें, अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो बिल्कुल लाइक कीजिए, और आपको बिल्कुल वीडियो अच्छा नहीं लगता है, कोई कमी है तो बिल्कुल भी डिसलाइक करिए, और दोनों का कमेंट सेक्शन में कमेंट में लिखिए आखिर इसका रीजन क्या है, ठीक है। तो आगे हम इसको आपका और जो भी डाउट होंगे कमेंट सेक्शन में आप पूछ लीजिएगा, जो कि आपको नेक्स्ट क्लास में आपके डिस्कस, अ, डाउट को क्लियर कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो मेरे प्यारे छात्रों, आज यहीं पर रहने देते हैं। Thank you all, tata, bye bye.